आज हो रहा है अध्याय सेकेंड। आज हो रहा है अध्याय सेकेंड में हेडिंग है भारत में राष्ट्रवाद का अभ्युदय। मेरा नाम डॉक्टर नंद किशोर साहू हुआ, सोशलॉजी सब्जेक्ट पढ़ाते हैं और सेकेंड ईयर का प्रथम अध्याय का हो रहा है आज भारत में राष्ट्रवाद का अभ्युदय। हेडिंग है इंडिया में, भारत में राष्ट्रवाद का अभ्युदय। The base of the rise of the rise of Indian nationalism, the rise of Indian nationalism यानी भारत में राष्ट्रवाद का अभ्युदय, है ना। The rise of Indian nationalism यानी भारत में ब्रिटिश शासन विरोधी भावना से राष्ट्रवाद की उदय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसमें हमें न केवल सांस्कृतिक एकता बल्कि राजनीतिक एकता के सूत्र में भी बांधा, है ना, एकता के सूत्र में बांधना। इस प्रकार भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, है ना, एवं स्वतंत्रता के प्रयासों के दौरान राष्ट्रीयता का प्रादुर्भाव हुआ। क्या हुआ? राष्ट्रीयता का प्रादुर्भाव हुआ, उदय हुआ। भारतीय समाज, इंडियन सोसाइटी प्रारंभिक काल से ही धर्म, जाति, भाषा व क्षेत्र आदि विभिन्न आधारों पर अनेक समूहों का समुदायों में बटा हुआ था, है ना, बटा हुआ था, विभक्त था। इस बिखराव की स्थिति के कारण देश में <coughs> राष्ट्रीयता की भावना के <coughs> विकल्प के रूप में प्रमुख दो कारण उत्तरदायी होते हैं। पहला क्या, देखिए पहला क्या है, ब्रिटिश उपनिवेशवादी शासन के रूप में एक सामान्य शत्रु की उपस्थिति, है ना, यानी ब्रिटिश उपनिवेशवादी शासन के रूप में एक सामान्य शत्रु की उपस्थिति हुई है। दूसरा है समान सांस्कृतिक अस्मिता की उपस्थिति, जिसने भारत को राष्ट्र को, इंडिया को एक राष्ट्र के रूप में संगठित करने में सहयोग किया है। भारत को इंडिया, भारत को संगठित करने में राष्ट्र के रूप में इंडिया को क्या किया है, संगठित किया है, एकजुट किया है। इस प्रकार से भारतीय राष्ट्रवाद, indian Nationalism, उपनिवेश विरोधी राष्ट्रवाद की श्रेणी में आता है। इसी राष्ट्रवाद के कारण हम भारतीयों ने उन्नीसवीं सदी के प्रारंभिक काल से ही ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध तीव्र असंतोष को बढ़ावा देकर सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक एकता स्थापित की है। इस प्रकार से इसी एकता से भारत में राष्ट्रीय आंदोलन को जन्म दिया है। इस प्रकार भारत में राष्ट्रीयता का विकास उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में आरंभ हुआ, जिसकी परिणाम जिसके परिणाम स्वरूप भारत भारत इसका आंदोलन में, परंतु भाषा में आंदोलनों का आरंभ सन अठारह सत्तावन में हुआ। मतलब सिपाही विद्रोह। सिपाही विद्रोह कब हुआ था? अठारह सौ सत्तावन में, ध्यान दीजिएगा, है ना। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का असफलता के लिए प्रमुख रूप से दो कारण उत्तरदायी माने जाते हैं। कौन कौन? पहला है भारतीय भारतीय जनता में यह विश्वास उत्पन्न हो गया था कि मध्ययुगीन साधनों तथा संसाधनों के द्वारा वे भारत की ब्रिटिश दासता से मुक्त नहीं करा सकते हैं। अतः देश में आधुनिक विचारधारा तथा संस्थाओं की ओर भावनाओं का अभ्युदय हुआ। पहला। दूसरा क्या है? भारत में अनेक अंग्रेज शासक वर्ग का क्रांति व प्रतिक्रियावादी प्रभाव पड़ा। जब अंग्रेज भारतीयों के ऊपर शोषण करते थे तब हम अकेला पड़ गए थे। हमारा देश अंग्रेजों के शासन में था, अंग्रेजों के जाल में था, हम कुछ नहीं कर सकते थे, हम पंगु थे उस समय, क्योंकि अंग्रेज का शासन था देश में। समझ रहे हैं? तो एग्जाम में आता है सिपाही विद्रोह कब हुआ था, तो देना है सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन में हुआ था। और इन्हीं दोनों परिणामों के कारण भारतीयों में भारतीयों में भारतीयों में नवीन जागृति उत्पन्न हुई। क्या हुआ? नवीन जागृति उत्पन्न हुई और इसी जागृति के कारण पर आधुनिक राष्ट्रवाद का उदय हुआ। इसी जागृति के कारण राष्ट्रवाद का भारत में उदय हुआ और यही उदय कारण भारतीय प्राचीन काल से ही भारतीयों में राजनीतिक तथा सांस्कृतिक एकरूपता की परंपराएं रही। संतावन की ईस्वी की क्रांति को विभिन्न विद्वानों ने न तो राष्ट्रीय युद्ध की श्रेणी में सम्मिलित किया है, बल्कि राष्ट्रीय आंदोलन के रूप में इसी इसी मान्यता प्रदान की है, कि राष्ट्रीय मान्यता प्रदान की है। यद्यपि संतावन ईस्वी की प्रकृति को विभिन्न विद्वानों ने न तो राष्ट्रीय युद्ध की परिधि में सम्मिलित किया है, बल्कि आंदोलन के रूप में मान्यता प्रदान की है, परंतु इसे राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन की दिशा में एक महत्वपूर्ण और पहला कदम माना गया है। यह ही इसको क्या माना गया है? पहला कदम माना गया है। समझ रहे हैं? राष्ट्रीय चेतना के के क्रम को आगे बढ़ाते हुए भारतीयों द्वारा छोटे छोटे विद्रोहों द्वारा अंग्रेज शासकों के विरुद्ध समय समय पर <coughs> चुनौतियां पेश की गई है।
समझ रहे हैं, पेश की गई है और इसके विरुद्ध अपना पक्ष रखने के उद्देश्य से राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई है। हाँ, क्या की गई? राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई, जिसका उद्देश्य राष्ट्रीय आंदोलन को गति प्रदान करना था। राष्ट्रीय आंदोलन क्या क्या करना था? गति प्रदान करना था। समझने वाली बात है, क्योंकि भारतीय जन जन जनगणना में राष्ट्रीय चेतना का विकास करना था। क्या करना था? राष्ट्रीय राष्ट्रीय चेतना का विकास करना था, अभ्युदय करना था। ध्यान दीजिएगा। तो हम राष्ट्रवाद के अभ्युदय कैसे हुआ, ये प्रथम कारण सिपाही विद्रोह से ही शुरुआत होता है। ये झकझोर दिया देश को आगे बढ़ने के लिए, तब हमारा देश आगे बढ़ने में सक्षम रहा। ध्यान दीजिएगा, एक बात को ध्यान दीजिएगा आप लोग। जब हम हम बार बार बोलते हैं कि हमको देश को सुदृढ़ करना है, आगे बढ़ाना है, जब तक हम आगे नहीं बढ़ाएंगे तो हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं। गौर किए बात को। तो आज का हेडिंग था भारत में राष्ट्रवाद का अभ्युदय कैसे हुआ। एग्जाम में आएगा भारत में राष्ट्रवाद का उदय कैसे हुआ, अथवा भारत में राष्ट्रवाद के उदय का क्या कारण है, अथवा भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कौन कौन से कारण हैं, अथवा भारत में राष्ट्रवाद के उदय से क्या समझते हैं, आंसर क्या होगा, एक होगा तो लिखना है पहले राष्ट्रवाद पहले भले भले देश अंग्रेजों के हाथ में, हाथ के चंगुल में था, अंग्रेज हमारे यहाँ शोषण करते थे, अंग्रेज का अंग्रेज के अंग्रेज के बागडोर में हम चलते थे, जो अंग्रेज बोलता था वही काम हम कर करते थे। अंग्रेजों का शासन था, अंग्रेज के बिना हम पंगु थे और अंग्रेज के शासन था, जो बोलते थे वही हम करते थे। बहुत बहुत ही बहुत ही बहुत ही उनके हम अधीन रह के अपने को मजबूर थे और कुछ नहीं कर सकते थे, क्योंकि उनका शोषण था, अधिकार था, स्थापत्य उन्हीं का था, अंग्रेज का, और हम उनके चंगुल में ही रहते थे। शासन तब आस्ते आस्ते सिपाही विद्रोह हुआ और ये विद्रोह ही कारण बना भारत में राष्ट्रवाद का अभ्युदय के कारण। समझ रहे हैं ना, अभ्युदय ये कारण बना। तब आस्ते आस्ते देश की बागडोर को आगे बढ़ाने में सहयोग किया गया और आस्ते आस्ते देश को आज़ाद की रास्ते में लाया गया और देश को स्वतंत्र किया गया और और हमारी एकता अखंडता को बनाए रखने में देश की अहम भूमिका रही है। राष्ट्रीय चेतना के रूप में भी आगे बढ़ने का हमें मौका मिला और छोटे छोटे विद्रोहों द्वारा अंग्रेज शासकों को यहाँ से खदेड़ दिया गया। है ना, देखते हैं कोल विद्रोह, फलना विद्रोह, फलना विद्रोह, चिलना विद्रोह, एक से एक विद्रोह करके अंग्रेज को यहाँ से खदेड़ दिया गया। बस आज इतना ही।